नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Best Farmer 20 YouTube channel पर। दोस्तों मैं हूं रविंद्र सिंह, आप देख रहे हैं best farmer 20 YouTube channel. अगर दोस्तों इस चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करें, बाजू में दिए गए बेल आइकन को दबा के ऑल के निशान पर क्लिक करें, जब भी हम वीडियो डालें आप देख पाएंगे सबसे पहले। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि मुर्गियों में हीट स्ट्रोक के वजह से जो मुर्गियाँ मरती है तो उसके बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों गर्मी के मौसम में जैसे ज़्यादा गर्मी होती है और दोपहर के समय में इतनी ज़्यादा गर्मी बढ़ जाती है तो मुर्गियों में हीट स्ट्रोक होने की प्रॉब्लम ज़्यादा देखी जाती है। और इस टाइम बहुत ही ज़्यादा है कि अभी गर्मी का सीज़न चल रहा है और आपको पता ही है जो मुर्गियों का शेड होता है उसमें वैसे भी गर्मी ज़्यादा रहती है, तो मुर्गियों में हीट स्ट्रोक होने का बहुत ही ज़्यादा खतरा बढ़ जाता है। तो इससे बचने के लिए आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो इस वीडियो में आपको दोनों तरीके बताएंगे, देसी तरीका भी बताएंगे और अंग्रेज़ी तरीका भी बताएंगे, तो जो आपको अच्छा लगे वो आप कर सकते हैं। तो दोस्तों बिना टाइम का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप जैसे कि मुर्गी पालन करते हैं और आपकी मुर्गियां हीट स्ट्रोक की वजह से मरती है, जैसे कि अच्छे खासे दाना पानी खाती है और दोपहर के समय में उनमें हीट स्ट्रोक हो जाता है और वो फड़फड़ाने लगती है और एक जगह बैठ के पंख फैला लेती है और उसकी थोड़ी देर बाद में मृत्यु हो जाती है। तो दोस्तों ये हीट स्ट्रोक की वजह से ही देखा जाता है। अगर अपनी मुर्गियों का गर्मी में अच्छे से ख्याल नहीं रखते हैं और उनका जो ठंडी का जो इंतज़ाम नहीं करते हैं तो अपनी मुर्गियाँ इस तरीके से ही मरती है वो। और उसको बचाने के लिए कैसे क्या करना है तो आज is video में अंत तक बने रहिए, सारी चीज़ें आपको बताएंगे, इंग्लिश इलाज भी बताएंगे और देसी तरीका भी आप आसानी से घर पे कर सकते हैं वो भी आपको बताएंगे। तो दोस्तों जैसे कि आपको मुर्गी पालन करते हैं, जैसे आप बड़ा farm भी है किसी के, जैसे ब्रॉयलर मुर्गियां पालते हैं कोई है और देसी का बड़ा farm रखते हैं या 10 20 50 मुर्गियां घर पे भी पालते हैं, तो कोई भी हो वो अपने मुर्गियों को हीट स्ट्रोक से बचाने का बहुत आसान तरीका बताने वाले हैं। तो जैसे कि अगर आपके पास बड़ी तादाद में मुर्गियां हैं, जैसे कि ब्रॉयलर का farm है या आपको पास देसी का farm है या डबल एफ जी सोनाली कड़कनाथ कोई कोई सी भी मुर्गी का farm है, तो उनमें आपको मामूली सी बात है कि हीट स्ट्रोक सभी मुर्गियों में होता है, ठीक है। तो इसमें जैसे कि पहले बात करते हैं कि अंग्रेज़ी इलाज का, तो अगर हीट स्ट्रोक होता है तो अंग्रेज़ी इलाज करना है, जैसे इलेक्ट्रो पाउडर आता है, तो अगर आपकी ज़्यादा तादाद में मुर्गियां हैं और ऑटोमेटिक आपका ड्रिंकर है तो उसमें आप जैसे 12 बजे के आसपास में अपनी मुर्गियों का जो ड्रिंकर है और उसका जो ऑटोमेटिक अगर बड़ी टंकी है तो उसमें आप 12 बजे के आसपास में इलेक्ट्रो पाउडर होता है वो अपनी मुर्गियों को उसमें मिक्स कर देना पानी में, और जो दोपहर जैसे 12 से लेकर 3-4 बजे तक जो पानी चलता है उसमें इलेक्ट्रो पाउडर आप चलाओगे तो अपनी मुर्गियों को हीट स्ट्रोक से बचाने की बहुत ज़्यादा हेल्प होगी और जो इसमें हीट स्ट्रोक है वो बिल्कुल भी नहीं होगा, अपनी मुर्गियों की मृत्यु नहीं होगी, ठीक है। इसके बाद में आपको बताएंगे कि जैसे कि आप हीट स्टॉक के लिए जो इलेक्ट्रो पाउडर चला रहे हैं तो उस टाइम अपनी मुर्गियों का जो दाना है वो बिल्कुल कम कर कम क्या या आप बिल्कुल बंद ही कर देना आपको। तो उस जैसे 12 से 3 बजे के बीच में 4 बजे तक के आप अपनी मुर्गियों को बिल्कुल इलेक्ट्रो पाउडर ही चलाना है और अपनी मुर्गियों को दाना बिल्कुल भी नहीं देना है, ठीक है। अगर आप जैसे कि आपके पास इतना तादाद में मुर्गियाँ नहीं हैं और अपना अगर इलेक्ट्रो पाउडर नहीं, आपको नहीं मिल पा रहा है तो आप घर पे भी आसानी से इलाज कर सकते हैं। तो आपको सबसे पहले लेना है ठंडा पानी, चाहे आप बर्फ़ भी ले सकते हैं और आपको ठंडा पानी भी लेना है। तो मैं आपको कम तादाद में बता देता हूँ और उस हिसाब से आपके पास जितनी भी मुर्गियाँ हैं तो उस हिसाब से आप अपनी मुर्गियों को दे सकते हैं। तो मैं आपको जैसे कि बताता हूँ कि एक लीटर आपको ठंडा पानी लेना चाहिए, आप एक लीटर ठंडा बर्फ़ ले लेना है या आप ठंडा पानी ले लेना है। इसमें आपको तीन नींबू काट के वो उसमें उसका जो रस होता है निकाल के मिला देना है। एक लीटर पानी में तीन नींबू का रस मिला देना है और उसमें एक चम्मच खाने वाला नमक है वो ऐड कर देना है और दो चम्मच उसमें आपको शुगर की जैसे चीनी होती है वो उसमें ऐड कर देना है। तो वो ऐड करने के बाद अच्छे से सेक करके उसको मिक्स कर लेना है और उसमें फिर आप दो लीटर पानी और ऐड कर देना है, सादा पानी, तो नॉर्मल पानी जैसे ठंडा नहीं होना चाहिए, नॉर्मल पानी ऐड ऐड करोगे तो वो क्या है कि नॉर्मल हो जाता है पानी, इतना ठंडा भी नहीं रहता है और ज़्यादा गर्म भी नहीं रहता है, जैसे गर्मी के मौसम में पिलाने वाला जैसा पानी हो जाता है, ठीक है। वो पानी अपनी मुर्गियों को जो ड्रिंकर होते हैं उसमें डाल देना है। जैसे बारह बजे डालोगे तो तीन चार बजे तक चल जाए, उस हिसाब से बना के अपना मुर्गियों को पानी डाल देना है। इससे क्या है कि जो अंदर का हीट स्ट्रोक है वो भी ख़त्म हो जाएगा और जो मुर्गियाँ बार बार वो नींबू का और वो शरबत पिएगी तो उससे जो गर्मी में राहत मिलती है ठंडे में तो वो मिलती रहेगी। चाहे आपके छोटे चिक्स हो चाहे बड़ी मुर्गियाँ हों, उनके जो ड्रिंकर में तीन से चार बजे तक वो बारह से लेके चार बजे तक अपनी मुर्गियों को वो पानी आपको पिला देना है, ठीक है। और जो दाना है वो बिल्कुल भी आपको नहीं देना है तीन चार घंटे। इस वजह से क्या है कि एक तो मुर्गियाँ वैसे ही गर्मी ज़्यादा रहती है और जो दोपहर के टाइम में दाना खाती है तो उससे और ज़्यादा हीट होती है और हीट होती है इसमें अपनी मुर्गियों की मोर्टेलिटी होने की ज़्यादा संभावना हो जाती है। तो ये आपको कार्य ज़रूर करना है। और आपका जो शेड है तो उसका जो वेंटिलेशन है, जैसे कि हवा आती है जिस तरफ से उस तरफ से आपको मुर्गियों का जो पर्दा है वो हटा के रखना है, अंदर हवा आनी ज़रूरी है। और अगर कच्चा है तो उसमें अगर आपके पास ज़्यादा मुर्गियाँ नहीं है, थोड़ी है, तो आप जैसे कि आपका farm नीचे से कच्चा है तो आप सुबह के समय जैसे कि आठ नौ दस बजे के आसपास में उसमें पानी का छिड़काव कर देना है और दोपहर में वो ठंडा रहेगा। और दोपहर में आप भूल के भी कभी पानी नहीं डालना अपनी मुर्गियों पे। तो क्या है कि दोपहर में डालते हो तो वो अंदर से हीट में रहती है और ऊपर से पानी डाल देते हैं तो मुर्गियों का जो.
संतुलन है जो इसका हीट का, वो बिल्कुल भी ख़राब हो जाता है। तो अपनी मुर्गियों की मोर्टेलिटी बहुत जल्दी होएगी। पानी तो आपको दोपहर में भूल के ही नहीं डालना है, और जो पानी डालना वो आपको सुबह सुबह के समय में डालना है, नौ दस बजे के आसपास में, ठीक है। और जो अगर आप मुर्गियाँ जो farm है उसमें आप कूलर भी लगा सकते हैं गर्मी से बचाने के लिए। और इसमें जो फोगर होते हैं आजकल, जैसे कि बड़ी पोल्ट्रियाँ हैं तो उसमें फोगर भी लगाते हैं। अगर आप चाहो तो अपने farm में फोगर भी लगा सकते हैं। इससे क्या है कि जो प्रेशर से ऊपर से जो फोगर लगे हुए हैं उनमें प्रेशर से जो पानी निकलता है वो भाप के रूप में निकलता है और हल्की हल्की बारिश जैसे होती रहती है। तो मुर्गियों का जो शेड है वो बिल्कुल ठंडा रहता है और जो हवा आएगी जाएगी तो उसमें अपना जो farm है वो गर्म नहीं होएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये थी आज की is video में जानकारी। उम्मीद करता हूँ कि आपको पसंद आएगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसा लगा। ज़रूरतमंद दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दोस्तों इस तरीके से अपनी मुर्गियों को आप हीट स्ट्रोक से बचा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं कुछ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान, बाय बाय।